नमस्कार, आदाब, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के बनारस दौरे के बीच जनता का सवाल, किस बात का महोत्सव? CBSE के स्त्री विरोधी एग्जाम पेपर का मुद्दा sonia gandhi ने संसद में उठाया। सरकार ने माना पीएम के बर्थडे पर लगे टीकों की लिस्ट में शामिल किए गए मृत लोगों के नाम। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश भर में 24 घंटों में 7000 से ज़्यादा नए मामले। सबसे पहले बात करेंगे kashi vishwanath corridor की। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने आज से अपना बनारस का दौरा शुरू किया और चुनाव से पहले kashi vishwanath corridor का उद्घाटन भी किया। बता दें कि kashi vishwanath corridor बनाने के लिए काशी विश्वनाथ मंदिर के इर्द गिर्द कई मंदिरों को ढा दिया गया है और उस पूरे इलाके को मंदिर परिसर में तब्दील कर दिया गया। ये वही काशी विश्वनाथ है जिसके पास ज्ञानवापी मस्जिद है, जिसे गिराने या हटाने की बात भारतीय जनता पार्टी और हिंदुत्ववादी संगठन समय-समय पर करते रहे हैं। मगर आज जब ढोल नगाड़ों के साथ modi जी ने इस काशी कॉरिडोर का उद्घाटन किया, उस दौरान बनारस की जनता का यही सवाल था कि ये महोत्सव किसका है, किसके लिए है? क्या ये महोत्सव महंगाई का है या बेरोजगारी का, लचर कानून व्यवस्था का है या फिर पिछले पाँच सालों में जितने घपले घोटाले हुए हैं उनसे जनता का ध्यान भटकाने के लिए है। kashi vishwanath corridor के मेगा इवेंट का सबसे अधिक खामियाजा किसी को भुगतना पड़ रहा है तो वो हैं दिहाड़ी मजदूर और ठेला गुमटी में धंधा करने वाले लोग। हर बार की तरह इस बार भी इन्हें शहर से खदेड़ दिया गया है। ऑटो और रिक्शा चलाने वालों को भगा दिया गया है। रेहड़ी चलाने वालों के अलावा वो लोग सबसे ज़्यादा परेशान हैं जो रोज़ कुआं खोदते हैं और पानी पीते हैं। modi के इस इवेंट से आम आदमी के अंदर आक्रोश पनप रहा है। विजय विनीत की ये रिपोर्ट आप हमारी हिंदी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi ने CBSE की परीक्षा के एक प्रश्न पत्र में आए पैसेज का मुद्दा आज लोकसभा में उठाया। इस पैसेज को महिला विरोधी बताते हुए sonia gandhi ने बोर्ड और शिक्षा मंत्रालय से इस प्रश्न पत्र को तत्काल वापस लेने और इस विषय पर माफ़ी मांग माफ़ी की मांग की है। sonia gandhi ने शून्यकाल में इस विषय को उठाते हुए कहा कि मैं सरकार का ध्यान 11 दिसंबर को CBSE की 10वीं क्लास की परीक्षा के इंग्लिश क्वेश्चन पेपर में आए एक अप्रिय और प्रतिगामी सोच वाले अनसीन पैसेज को लेकर देश भर देश भर में उपजे आक्रोश की ओर दिलाना चाहती हूँ। कांग्रेस अध्यक्ष ने पैसेज में लिखे दो वाक्यों का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इसमें लिखा है, महिलाओं को स्वतंत्रता मिलना अनेक तरह की सामाजिक और पारिवारिक समस्याओं का प्रमुख कारण है और पत्नियां अपने पतियों की बात नहीं सुनती हैं, जिसके कारण बच्चे और नौकर अनुशासनहीन होते हैं। sonia gandhi के अलावा राहुल गांधी ने भी इस सवाल पर CBSE पर निशाना साधा, जिसके बाद CBSE ने एक बयान जारी करते हुए इस पर माफ़ी मांग ली है।
और ये प्रश्न हटा हटा दिया गया है। साथ ही ये भी कहा गया है कि इस प्रश्न के हर किसी को पूरे नंबर दिए जाएंगे। आपको बता दें कि ये दूसरी बार है जब बोर्ड एग्ज़ाम्स के दौरान CBSE पर सवाल उठे हैं। इससे पहले गुजरात दंगों से जुड़े एक सवाल पर CBSE ने माफ़ी मांगते हुए कहा था कि यह सवाल बोर्ड की गाइडलाइंस के खिलाफ है। सवाल यह था कि मुस्लिम विरोधी गुजरात दंगे किस सरकार के राज में हुए थे। केंद्र सरकार ने इस बात को स्वीकार किया है कि प्रधानमंत्री modi के जन्मदिन पर चलाए गए कोविड टीकाकरण अभियान के दौरान उन लोगों को भी वैक्सीन सर्टिफिकेट जारी किए गए थे जिनका या तो निधन हो चुका था या फिर जिन्हें टीका लगा ही नहीं था। टीएमसी सांसद अभिषेक बनर्जी ने लोकसभा में इस संबंध में सवाल पूछा था, जिसके जवाब में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने इस बात को स्वीकार किया है। RTI एक्टिविस्ट साकेत गोखले ने इस संबंध में सोशल मीडिया पर एक फोटो पोस्ट की है। इसमें अभिषेक बनर्जी के सवाल और मंत्रालय के जवाब का जिक्र है। इस पोस्ट के मुताबिक बनर्जी ने मुख्य तौर पर तीन सवाल पूछे। पहला, क्या सरकार ने इस बात का संज्ञान लिया है कि वैक्सीनेशन ड्राइव के दिन उन लोगों को भी सर्टिफिकेट जारी किए गए जिनका या तो निधन हो चुका था या फिर वैक्सीन उन्हें नहीं लगी थी? दूसरा, अगर ऐसा हुआ भी तो क्या इन सर्टिफिकेट्स को उन उस दिन लगे ढाई करोड़ टीकों में जोड़ा गया या नहीं? और तीसरा, ऐसा भविष्य में ना हो इसके लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं? सरकार ने दो सवालों का जवाब दिया है, मगर इस सवाल का जवाब नहीं दिया कि ढाई करोड़ में से कितने नाम ऐसे थे जिनको टीका नहीं लगा था। भारत में टीकाकरण में हेराफेरी का ये पहला मामला नहीं है। इससे पहले कई राज्यों में मृत लोगों के नाम वैक्सीनेशन लिस्ट में दर्ज किए गए हैं। बिहार में तो हाल ही में प्रियंका गांधी, पीएम नरेंद्र modi, अमित शाह, अक्षय कुमार जैसे लोगों के नाम उनके यहाँ टीका लगाने की लिस्ट में लिस्ट में सामने आए थे। दुनिया भर में कोरोना के omicron वेरिएंट का खतरा बढ़ता जा रहा है। ब्रिटेन ने इसे omicron इमरजेंसी करार देते हुए अडल्ट्स को बूस्टर डोज देने की बात कही है। वहीं भारत की बात करें तो पिछले 24 घंटों में कोरोना के 7,350 नए मामले दर्ज किए गए हैं और 202 मरीजों की मौत हुई है। भारत में अब तक omicron वेरिएंट के 38 मामले सामने आ चुके हैं, जिनमें से कल रविवार 12 दिसंबर को एक एक मामला कर्नाटक, चंडीगढ़, महाराष्ट्र, केरल और आंध्र प्रदेश से सामने आया है। देश में omicron से सबसे ज़्यादा मामले महाराष्ट्र से सामने आ चुके हैं। महाराष्ट्र में कल रविवार को एक नए मामले के साथ कुल संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर 18 हो गई है। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ छियालीस लाख से ज़्यादा हो गई है और अब तक चार लाख पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित करीब तीन करोड़ इकतालीस लाख मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर करीब इक्यानवे हज़ार हो गई है। वैक्सीन की बात करें तो अब तक देश में करीब 133 करोड़ 17 लाख डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से 19 लाख दस हज़ार डोज बीते 24 घंटों में दी गई है।
आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।